मैं प्रद्युम्न तिवारी आज आपके समक्ष कोरोना नमक महामारी के संबंध में जो तिसी विभरन लेकर के विराजमान हूँ लोग कहते हैं कि जब कोई समस्य अथवा कोई संकट आता है और वैग्यानिक उसका जब कोई निदान अथवा कोई उपचार खोज लेते हैं तब हम कहते हैं कि हमारे सास्त्रों में तो यह पहले से ही लिखा हुआ था लेकिन ये बात बाद में आए इसलिए मैं आपको इससे पहले ही अवगत करा देना चाहता हूँ 29 अक्टुबर 2019 को सनी गुरू और केतु एक साथ धनुरासीम गोचर कर रहे थे ये तीन बड़े बड़े ग्रह जब भी एक साथ आते हैं कोई न कोई विसुद्ध अत्वा कोई संकट अत्वा कोई दुर्भिक्ष लेकर के आते हैं इस बार इन्होंने इस महामारी को जन्व दिया और उससे ठीक दो महिने बाद 29 दिशंबर 2019 को सनी गुरूर केतू के साथ सूर्यों और बुध्वी धनूरासी में आ गए जबी पांचों ग्रहे एक साथ मिले तभी इस महामारी का विकास हुआ और उसके बाद आज ये महामारी हमारे और आपके समक्ष इस भहेंकर रूप में उपस्थित है आज से ठीक पांच दिन बाद 5 मई 2020 को सनी अपने स्वरासी मकर में बक्री हो जाएंगे और जब सनी बक्री हो जाएंगे तो और भी दुगनी तेजी से ये महामारी फैलने लगेगी लेकिन ठीक 9 दिन बाद 14 मई 2020 को गुरू भी अपनी नीच की रासी मकर में बक्री हो जाएंगे और जब गुरू बक्री हो जाएंगे तो थोड़ी राहत मिलेगी लेकिन ये जादा दिनों के लिए नहीं मिलेगी ठीक दो महिने बाद 15 जुलाई 2020 को गुरू मकर रासी को छोड़ करके धनू रासी में जाएंगे और उसके बाद थीक 20 दिन बाद 5 अगस्त 2020 को सनी भी अपनी स्वरासी को छोड़ करके धनू रासी में पहुँच जाएंगे और ये तीन ग्रह फिर से एक साथ होंगे तभी इस महामारी का चर्मोत कर्स देखने को मिलेगा अतिभयंकर रूप हमको देखने को मिल बाद 3 सितमबर 2020 को केतू रासी परिवर तन करके धनू से ब्रिश्चिक में चले जाएंगे और जब केतू ब्रिश्चिक में जाएंगे तभी इस महामारी की कोई न कोई वैक्सिन अथ्वा कोई दवाई अथ्वा कोई उपचार मिल जाएगा और उसके बाद लगातार इस् 28 सितंबर 2020 को सनी भी मारगी हो जाएंगे तो इस्थितियां पूर्ण रूपेन समाप्त हो जाएंगे ये पंच्यांगी अभिवरण गणे शापा पंच्यांग के गोचरानुसार लिया गया है नमस्कार